नमस्कार आईए कनिश्टा उली के बारे में बात कर लेता हूँ कनिश्टा उली बुद्ध की उली इसको ज्ञान के रूप में जाने जाता है साथी साथ बुद्धिक छमता के लिए जाने जाता है और यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो थोड़ासा आपको चल्द वाजी से बचना होगा क्योंकि सूर्या के पहले पर तक नहीं पहुंच रही है यह बुद्ध का उली धन के लिए जाने जाती है वर्तवान में धन की सिती खराब है तो यहाँ यारदास वुद्धिक कोई कमी नहीं है बस जल्द वाजी से बचना है धहरिये रखेगा तरफ की अवश्य मिलेगी आईए बात करता हूँ यसकी उंगली के बारे में यसकी उंगली सूर्ये की उंगली होती है मान सम्मान के ल यहाँ बियावारिक पर पर भी है मान सिख टेंसन भी हो जाती है दिमाग कराब भी हो जाता है किरोध भी आता है कभी कभी लगता है गल्त निटने तो नहीं ले लिया ऐसा सब चलता रहेगा लेकिन चंता ना करें आप निश्चित रूप से लगर्ति को प्राप्त होंगी अब भी यहां पर संगर्स है, आईए बात करते हैं शनी के उली के लिए, शनी के उली और यहां पर जब शनी के उली होती है, तो इस पर भी जब कट मिल जाएं, तो यह भी आर्थ किस्तिती के लिए जानी जाती है, साथी साथ स्वात के, तो आपको पने स्वात का भी धियान आएं साती साथ आपको आर्थिकी स्थिति भी अभी वरतमार में मजबूत नहीं हैं ये रिखाएं अगर हाथ पे से नो महीने में कड़ जाएं या सिरफ इसी हाथ पर रह जाएं और राइट पर ना रहें तो फिर समझ लीजिए बहुत जल्दी पगरती आने वाली है अब बा ये उली है एक बात और है यहां आपकी जो ब्रस्पती की उली है वो शनी की उली से एकदम अलग है और जब इस तरीके से गर्ब हो जाए कहब बीच में तो ये एक तरह से आप लोग कह सकते हैं ये अभी मानी है लेकिन आपको बहुत प्यारा होता है अपना एक तरह से अप सीदा सीदा क्योंकि मुझे आपका राइट हैंड दिखना है और इसके द्वारा तैय करना है आपका भविश्य है यहां बात करता हूं राइट हैंड में सबसे पहले बुद्ध परवत के बारे में बुद्ध परवत है सूरिय से बुद्ध परवत को रिखा जाएं यानि कि राज्य सरकार के कारियों से राज्य सरकार की संस्ताओं से किसी गुरुप से जुड़ करके आप सम्मान प्राप्त करेंगी धन प्राप्त करेंगी ये पक्की रेका यहाँ पर बन गई यानि जो दिसा में आप जा रही है बुद दिसा आपकी सही है अब बात करता हूँ पान को जानने वाला पर्व. यहां पर भी अच्छी खासी रेखा हैं, यानि कुल मिलाकर जो गौर्वर्मेंट की जॉब होती हैं, आसा गौर्मेंट की आसाएं होती हैं, या कोई और गौर्मेंट का अगर समवीदा की जॉब अगर आप चाहें, तो आप उसको एपलाई करें तो आप उसमें इस्थान पा सकती हैं आप वो जौब पा सकती हैं आईए बात करते हैं शनी के पर्व की शनी के पर्व पर इतनी शांदार रेखाएं ये दो दो रेखाएं कड़ी हैं ये आपके जीवन के आज तो नहीं लेकि जब जीवन का 55 वर्ष का बात का समय होगा दूर दूर के लोग आपको जागेंगे, आपके पास धन भी होगा, आपके पास सम्मान भी होगा, उचा पत्प, प्रिदिश्टा सब कुछ आपके पास होगी, यह पक्की रेखा हैं आपके आद के अंदर मौजूद है, आई यह बात करता हूँ ब्रस्पती के पर्व की, ब्रस्प बनाता है, मंदिरों में दान करता है, हॉस्पिटलों में दान करता है, ट्रस्ट बनाता है, कुल मिलाकर बहुत अच्छे संकेत, और स्वयम का मकान भी आप अपनी ताकत से बनाएंगी, ऐसे भी संकेत यहां पर मौजूद हैं, चलिए, अब मैं बात करूँगा हिर्दे रि यहां यहां पर दिखाई देती हैं, यानि के आपके बीच में बहुत अडचने हैं, जिसकी वएसे मन आपका इस समय पर वर्तमान इस्थिदी में यहां पर जो है थोड़ा सा अशानत है, लेकि इंतना करें, आगे आने वाली यह दे रिका ठीक है, आप सही मार्ग पर पहु निकल करके अगर शनी रेका के साथ मिलें, भाग्य रेका के साथ मिलें तो भाग्य भी बनेगा, करम रेका से मिल रही हैं, करम बनेगा, साती साथ बुद्ध पर वर्त से संपर्ग बनाएं, तो धन भी मिलेगा, तो ऐसी स्थितिया करम से जोड़ करके आपको काम करा रही है चलिए इसके बाद बुद्धी रेखा की बाद करता हूँ, बुद्धी रेखा और यहां भागदोड के परवत तक पहुंची यानि चंद्र परवत तक पहुंची आपको भागदोड कराएंगी, साथी साथ इसमें से एक शाखा निकल करके जब बुद्ध परवत को निकले त आती हूं सब कुछ है इस बुद्धी रेका के अंतरकत तो चलिए ये इस बात को हो गया संकेत अब बात करता हूं यहां पर मैं सीधा आपके दित्य बंगल परवत के बारे में जगडे जंजट मुकदमे इनके लिए जाना जाता है यहां पर कोई भी जगडा जंजट मुकदम करम करती रहेंगी बाग दोड़ लगी रहेंगी इस तरह का और मन बहुत चलाएवान रहता है बहुत जादे मन के उपर जुम्मेदारी रहता है ऐसा व्यक्ति औरों की जुम्मेदारी भी अपने उपर ढोलेता है तो जलिये यह ठीक है लेकिन मानसिक अवशाद रही है जात्राओं कराना प्रग्रती कराने के लिए रहा जारी जाती है अब बात करते हैं इसके बाद में सीधा-सीधा यहां व्यापारी की कोई व्यापार नहीं है यहां कुल मिला करके व्यापारी रहा नहीं किसी व्यापार से नहीं किसी संस्ता से जरूर लेकिन किसी व्यापा भाग्य रेका जब इस प्रकार से चले तो जो परिवार की यानि स्वयम का आपका जो परिवार है उसके द्वारा आपको उस्सहा मिलता है एनर्जी मिलती है बोलो कहते हैं नहीं आप बड़ो आपके जीवन के आगे अंत में निश्चित रुप से आपको विजा मिलेगी तो जो परवार जिससे पैदा हुई है वहां के लोग आपका उस्सहा बढ़ाते हैं इस प्रकार को दिखलाने वाली यह रेका है यहां पर विराजवार है तो बहुत अच्छी रेका है चिंता नह करें भाग्य रेका आपके हाथ के अंदर है अब बात करते हैं इसके बाद हम आ नॉर्मल व्यक्ति के पास हैं वो आपके पास में मौझूद है इसके बाद बात करूँगा आपके मंगल रेका के बारे में मंगल रेका और यहां से चल करके जीवन के काफी 60 वर्स तक लगवग लगवग आपको हर मुसीबत से निकालने के लिए यह बजरंग बली रेका आ अब इसके बाद बात कर लेते हैं आपके आयू रेका के बारे में आयू रेका चले और जाके बड़ी बंद के आखीर तक चली जाए असी वर्स की आयू ऐसे व्यक्ति की होती है तो यह इस नॉर्मल रूप से मैंने आपका हाथ पढ़ा और संतान रेका भी मुझे दो से ती तरह का काम नहीं हो पा रहा है बिलकुर सही कह रही है आप आपके उंगलियों ने बता दिया जिस तरह का आप सोच रही है उस तरह का नहीं हो पा रहा है भाग्य रेका में भी ऐसा लगता है कि जैसा सोच रही है वैसा 35 तक नहीं हो रहा है तो चलिए अब मैं बताऊं आप को क्या है क्या आप संस्ता के लाइक बनी हैं हाँ बनी हैं क्योंकि सूर्य परवत कह रहा है आप राजनीतिक छेतर में भी जा सकती हैं आप मेंबरी का वारडी का राजनीतिक कारियों का किसी भी पत को प्राप्त करना चाहेंगी तो मिल जाएगा और उसमें सम्मान भी मिलेग मैं समझता हूँ अभी आपकी उम्र जो चल लई है बो चल लई है 35 वर्स में लगबग लगबग 36 वर्स यानि के सप्टेंबर 2021 के बाद सितंबर 2021 के बाद ये दो सपोर्ट रेखाएं आकर के आपके प्रभा को बढ़ा देंगी यहां ये बढ़ा देंगी और इसके बाद आपकी स्पीड दे जाएगी 2020 के बाद जब तक आप भाटकिये मत लगी रहिए निशित रूप से आप विजए होंगी इसमें कोई शकल नहीं है तो बिलको 2021 के बाद आपको जादे सपलता मिलेगी पैसो की तंगी कब तक दूर होगी 2021 के बाद दीर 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 करके दूर होनी सुरू हो जाएगी बच्चों की सिक्चा बच्चों की जनम पत्री भेजिए उसके दवार हम बता सकते हैं कौसी लाइन में जाएंगे कब शादी होगी जो सवाल पूछना चाहिए आप वो सवाल बता सकते हैं तो अपने परिवारी खाट्वेंट से संबंद से अच्छी नहीं बनती है यह पूछ रही है आप तो बिलकुल ऐसे कोई संजोग नहीं है कि कोई तलाक हों कुछ जो संबंद आपके नौर्मल रूप से आज चल रहे हैं वही आपके जीवन बर बने रहेंगे तो यह इस प्रकार से जो रिखा हैं मैंने उनके बारे में आपको बताया और निश्चित रूप से मैं बताना कहना चाहूँगा कि आपको मैं कुछ जो है को कि आपका भी ऐसा समझिए कि साल बर है समय तक आपकी अनर्जी बची रहे और आप फिर उसके बाद तरकी के पत पर आई जाएंगी इसके लिए आप रोजाना अपनी पूजा में बजरंग बान पढ़ें अर्मान चालीसा बजरंग बान तो ये कुछ ना कुछ रोजाना पढ़ें और सा कामने नमस्कार